नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने इस YouTube channel paramedical cracker पर। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे KGMU BSc optometry entrance exam 2020 के बारे में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, मैंने लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ, काउंसलिंग डेट आ गई है। आपको 7 दिसंबर को काउंसलिंग के लिए जाना है। ये आपके सामने बिग अपडेट है। और सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आ रहा है कि साथ में कौन कौन से डॉक्यूमेंट साथ में ले जाएँ तो वहाँ पे काउंसलिंग में कोई भी परेशानी ना हो। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको थंबनेल में दिखाई दे रखा हो, मैं आज सीधे डॉक्यूमेंट पे, मतलब कौन कौन से डॉक्यूमेंट ले जाने पड़ेंगे काउंसलिंग के दौरान, जिससे आपको कोई भी परेशानी ना हो, इस पर आपका वीडियो है तो वीडियो को अंत तक देखना, जरा सा स्किप ना करें। फ्रेंड्स, पहली बार बीट कर रहे हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि आपको KGMU से जुड़ी हुई हर एक इन्फॉर्मेशन आपको पैरामेडिकल चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आपको लेके चलते हैं सीधे इसके नोटिस पर, जिसमें आपको मैं बताऊंगा कि इसमें आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट काउंसलिंग के लिए ले जाने हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके official notice पर आ गए हैं, जो कि नोटिस आपका 28/11 को आया था। फ्रेंड्स, आपको 7 दिसंबर 2020 को सुबह 9 बजे जाना जाना कहाँ पे, लेक्चर हॉल में, school of optometry Sitapur eye hospital Sitapur Uttar Pradesh. ये आपका कोड है छब्बीस टेन जीरो वन इसका कोड है। और फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए आपको रिजल्ट में बता दिया गया, गया होगा कि आप फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, तो इसके अकॉर्डिंग आपको काउंसलिंग के लिए, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए जाना है, क्योंकि उसी रिजल्ट में आपका दिखाई दे रखा आप फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में जाना है या नहीं जाना है। फ्रेंड्स, अब हम सीधे बात कर लेते हैं, सीधे डॉक्यूमेंट पर आ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, क्या करना, सबसे पहले all all the candidates appearing in the counselling shall being following documents in original and one xerox copy self attested. आपको क्या करना है, जितने भी डॉक्यूमेंट है वो आपको ओरिजिनल ले जाना है और उसी की आपको एक फ़ोटोकॉपी ले जानी है। जैसे आपके मैं एग्जांपल बता दूं, एडमिट कार्ड हो गया, एक तो आपका एडमिट कार्ड है, उसका एक फ़ोटोकॉपी अलग से ले जानी है जो कि सेल्फ अटेस्ट होनी चाहिए। जितने भी आपकी फ़ोटोकॉपी होंगी सबको, सब पर अपने साइन होने चाहिए नीचे की साइड में। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले डॉक्यूमेंट की बात करें, आपके 9 डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो कि आप काउंसलिंग के दौरान ज़रूर ले जाने हैं, इसके बिना आपको काउंसलिंग नहीं करनी दी जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले मैं बता दूं, एडमिट कार्ड, जब आप एंट्रेंस एग्जाम देने गए होंगे तो आपका एडमिट कार्ड आया होगा, तो एडमिट कार्ड आप सबसे पहले सबसे पहले मेन आपको लेके आना है एडमिट कार्ड। एक एडमिट कार्ड लेने के बाद उसकी एक फ़ोटोकॉपी ज़रूर करा लें। और दूसरे नंबर पे आता है result sheet and rank letter. आपका रिजल्ट आएगा तो उसमें आपका रैंक दी रखी होगी, वही आपका रिजल्ट है। जो आपका रैंक लेटर है उनमें चाहे उसे आप रिजल्ट शीट बोल सकते हैं या रैंक लेटर बोल सकते हैं। दूसरा आपको ये ले जाना और इसकी एक फ़ोटोकॉपी करानी है, सेल्फ टेस्ट कर देना है। तीसरा आएगा house high school marksheet and certificate. Friends, ये अब 2015 के बाद में मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट उसी में कंबाइंड आता था, पहले अलग अलग आते थे। अगर आपसे अलग अलग हैं तो आप अलग अलग ले जा सकते हैं। आपके एक ही मार्कशीट में सर्टिफिकेट दे रखा है तो आप सर्टिफिकेट ले आएँ हाई स्कूल का और ओरिजिनल मार्कशीट लेके आएँ और उसकी फ़ोटोकॉपी जरूर करा लें और सेल्फ अटेस्ट करके। ऐसे ही सेम आपका इंटरमीडिएट में आपका सर्टिफिकेट के साथ में मार्कशीट है तो आप मार्कशीट ओरिजिनल लेके आनी है, उसकी फ़ोटो एक कॉपी कराने, अलग सेट बनता जाएगा, उसमें सेल्फ टेस्ट कर देना है। अगला फाइव नंबर पे आएगा character certificate from the school college last attendant. तो आप जिस कॉलेज में या स्कूल में लास्ट में पढ़े हो वहाँ से आप करेक्टर सर्टिफिकेट लेके आना है। जैसे आपने किसी भी कॉलेज से आपने करा है तो आप वहाँ से चरित्र प्रमाण पत्र कॉलेज वाले से बोलेंगे हमारा चरित्र प्रमाण पत्र बना दीजिए, तो वहाँ से कॉलेज वाले आपको बना के दे देंगे जहाँ से भी आप पढ़े हुए हैं लास्ट में। और सिक्स नंबर पे बात कर लेते हैं कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट जिसमें आपकी कास्ट दे रखी होती है एस सी, एस टी और ओ बी सी। जनरल वालों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं होती है, तो आप एस सी या एस टी या ओ बी सी में हैं तो आपको कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है। हो सके तो ओ बी सी वालों के लिए लास्ट छः महीने पुराना हो जाए होना चाहिए, तभी आप इसमें आसानी से कोई परेशानी नहीं होगी। पर इसमें मेंशन नहीं दे रखा है कि आपका छः महीने पुराना होना चाहिए, पर आपके पास नया है तो आप नया वाला लेके जाना है ओबीसी वालों के लिए, खासकर तौर पर बता रहा हूँ। सेवन नंबर पे डॉक्यूमेंट जो ले जाना है वो आपको आधार कार्ड लेके जाना है, उसकी वन जीरोक्स कॉपी करनी है। यानी कि जीरोक्स कॉपी तो आप समझ सकते हैं, हर एक डॉक्यूमेंट के साथ ओरिजिनल और एक जीरोक्स कॉपी लेके आनी है, आधार कार्ड लेके जाना है। अगला एट नंबर आपको जो डॉक्यूमेंट ले जाना है वो passport size colour latest photo होना चाहिए, जो आपका आपका एडमिट कार्ड पे होगा, फॉर्म पे हुआ, एप्लीकेशन फॉर्म भरा हुआ, वो आपका जो फोटो होगा वही फोटो आपको चार चार लेके जाने हैं, तो वहाँ पे कोई भी परेशानी नहीं होने वाली। लास्ट इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट जो है ये आपका है, ये डिमांड ड्राफ्ट बनना है, जो कि किसके नाम से बनना है, ये बनना है school of C optometry, school of optometry eye hospital Sitapur, payable at Sitapur. ये आपका सतासी हज़ार का डिमांड ड्राफ्ट बनना है, सतासी हज़ार का आपका डिमांड ड्राफ्ट बनना है, ये आपको ज़रूर बना के ले जाना। काउंसलिंग के लिए आप जाना है तो सत्तासी हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट ज़रूर बनेगा। इसके अलावा आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। आप सोच सकते हैं सत्तासी हज़ार काफ़ी बड़ी आपकी होती है अमाउंट, तो आप सोच लें आपको करना ही है तो आप इसे डिमांड ड्राफ्ट तभी बनाएं। और इस नौ डॉक्यूमेंट जैसे मैंने आपको बताया, नौ डॉक्यूमेंट आपके वहाँ पे काउंसलिंग के दौरान लगने वाले हैं। तो फ्रेंड्स इसके अलावा आप एक्स्ट्रा में लेके चल सकते हैं, तो आप इसके अलावा जैसे कि आप गम लेके जाना, क्योंकि फ़ोटो चिपकाने के लिए गम हो, स्टेपलर लेके जाना है और एक लिफाफा लेके जाना है, ये आप एक्स्ट्रा में लेके जा सकते हैं। और इसके अलावा आपके पास अगर माइनॉरिटी सर्टिफिकेट है, यानी कि आप उसे बोल सकते हैं निवास प्रमाण पत्र है, तो वो भी आप लेके जाएं तो भी कोई परेशानी नहीं होगी, परंतु उसमें दे नहीं रखा तो उसकी आप चिंता ना करें। अगर आपके पास है तो सारे डॉक्यूमेंट आप लेके जा सकते हैं। तो thanks for watching and subscribe my channel.